Burning dreams में आपका फिर से स्वागत है। जैसा कि बहुत सारे स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर phonetics पे कोई वीडियो नहीं आ रहा है, और मैंने क्वेश्चंस को भी थोड़ा बहुत एनालिसिस किया तो मुझे लगा कि नहीं, phonetics बहुत इंपॉर्टेंट है और बच्चे इससे भाग रहे होंगे, क्योंकि आज तक आपने phonetics को पढ़ा नहीं है और फिर ये अचानक से ये phonetics आ गया। तो बच्चे phonetics एक तरीके से आप समझो तो थोड़ा सा प्रैक्टिस की चीज़ है। ऐसा आप मत समझना कि मैं जो आपको वीडियो दे दूंगा तो आपका phonetics क्लियर हो जाएगा। मैं phonetics के दो तीन वीडियो लाऊंगा ताकि आपका बहुत ही स्लोली स्लोली क्लियर हो। और phonetics में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो कि आपको आ, पता है कि ऐसा क्वेश्चन आएगा, कुछ भी आ सकता है phonetics में। तो बी होप कि आपको phonetics का जो बेसिक टर्म्स है वो पता होना चाहिए कि क्या होता है। जब आपका बेसिक टर्म्स phonetics का पता होगा तब आप क्या करोगे, आप कुछ अलग भी वो अंदाज़ लगा सकते हो इसका आंसर क्या होगा। उससे पहले हम आपको कुछ चीज़ें बता रहे हैं कि जैसे कि एक ब्लैक पेज में हम लेते हैं। जैसे कि सबसे पहले आप ध्यान दो कि जैसा कि हमारे पास हम जो बोलते हैं, हम क्या, हमारे पास english, हम अभी चूँकि ये हमारा english है तो english में हमारे पास 26 लेटर होते हैं, लेकिन जब 26 लेटर को अगर हमें बोलना होता और 26 साउंड ही होते तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होता। But the main problem is कि 26 लेटर को बोलने के लिए 44 साउंड हमें निकलता है। जब हम इस 22, 26 लेटर को बोलते हैं तो 44 साउंड निकलता है। तो अब सवाल आता है कि तब तो पक्का वो, एक ही साउंड, एक ही लेटर से दो तीन साउंड निकल रहा होगा। तो ये अब बात आती है कि हम जो कह रहे हैं कि जब ये जो साउंड होता है, इसी साउंड को कहते हैं phonetics. क्या कहते हैं इसको? phonetics कहते हैं। मतलब study of sound is phonetics हो गया। तो हमें 44 साउंड पढ़ने हैं। इस 44 साउंड को हम कैसे पढ़ेंगे वो हम धीरे धीरे आगे देखेंगे। और जब इस साउंड को आप पढ़ना सीख जाइएगा तब इसके बाद आती है articulation. Articulation मतलब ये जो साउंड हम निकालते हैं ये फिजिकली हमारे गर्दन, हमारे जो कंठ है, हमारा जो लिप्स है, हमारा जो टंग्स हैं, इन सब के बीच से कहाँ से निकलता है। बचपन में आपने एक पढ़ा होगा कि अकुह विषर्यानाम कंठा इचु यशानाम तालु ऋतुर्सानाम मूर्धा लितुलसानाम दंता, इस तरीके का संस्कृत में हमने श्लोक पढ़ा था। मुझे पूरी तरीके से याद नहीं है, बट I hope कि आपने पढ़ा होगा। इसका मतलब कि अ का कहाँ से होता है, आ का कहाँ से उच्चारण होता है, री का, बड़ा वाली री का, इन सब का उच्चारण कहाँ से होता है, इसको निकालने के लिए हमें उच्चारण स्थान पता होना होता है। उसी को हम लोग कहते हैं articulation, कि आप उच्चारण स्थान बताइए कैसे होगा। तो आपको क्वेश्चन दे देगा कि बताइए इसमें से इसका उच्चारण स्थान कहाँ होगा, तो आपको पता होना चाहिए कि उच्चारण स्थान कैसे निकाला जाता है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं। ये तो आप देख लिए, ये हमारा फिगर है, ये हमारा नोज़ के, नोज़ के बगल का कैविटी है, इसके बारे में हम बात करेंगे क्या होता है। ये दांत है, ये लिप्स है, ये टंग्स हैं। उसके बाद हम इन सब के बारे में बात करेंगे कि ये पीछे वाला सॉफ्ट पैलेट है, फिर हमारा ये ऊपर वाला जो होगा वो रूप पैलेट होगा, हमारे मुंह के ऊपर में जो रहता है। तो हम इस सबको, इसको आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, लेकिन इसका आपको दिमाग में बैठ के रखिएगा। आप 25 बार बोलिएगा ना एक वर्ड को तो आपको मालूम चल जाएगा कि वो वर्ड कहाँ से आ रहा होगा। तो हम चलिए बात करते हैं सीधे, पहले phonetics में आते हैं। ओके, तो phonetics में हमारा ट्वेंटी सिक्स लेटर में हमारा फोर साउंड हुआ। अब साउंड हमारा हुआ तो वो कहाँ, तो साउंड में जब भी हमें देखने की होगी तो सबसे पहले कि वो कहाँ से निकलता है और कहाँ से निकलता है ये चीज़ पढ़ने के लिए हम articulation पढ़ेंगे। उसके बाद हमारा माउथ का शेप कैसा होता है और फिर हवा कितना ज़्यादा निकलता है या नहीं निकलता है, ये इसकी चर्चा करेंगे। तो हम इसी में आगे जब चर्चा करेंगे तो हम आगे ये भी पढ़ेंगे फ्रिकेटिव किसको कहते हैं। ओके गाइज, तो ये सब आपका क्वेश्चन आता है, फ्रिकेटिव किसको कहते हैं। हाँ, articulation के ड्यूरेशन में जो कि, किस केस में फ्रिकेटिव साउंड निकलते हैं, ये बहुत बार क्वेश्चन आया है, हम इसको लेंगे अगले वीडियो में। पहले हम बेसिक्स समझ लेते हैं क्या होता है। जैसे अब देखिए हमने लिखा है बीजी, ओके, ये हमारा हुआ बीजी, लेकिन इसमें ये देखो कि बीजी इसको अगर हम रियल में पढ़े, अगर आपको हो गया कि नहीं सर हम पढ़ते हैं, अगर 26 लेटर का 26 साउंड ही होता तो ये होता बुसी, बुसाए होता या बुसी होता कुछ। क्यों? क्योंकि बी का तो ब का ब हो गया, उ स वाई बुसाए, लेकिन ये बिजी है, इसका मतलब कि यहाँ पे जो यू है, लास्ट वाला वाई है, बीच वाला एस है, ये कहीं ना कहीं कोई और वर्ड ले रहा है। इसको जब प्रोनाउंस करते हैं तो हमारा बी आई इस टाइप से हमारा प्रोनाउंसिएशन निकलता है, तो हम लोग कहते हैं बिजी वर्ड है तो वर्ड इस तरीके से वर्ड लिखा जाता है। तो आप बोलोगे कि सर ये बीच में क्या दे दिया आपने, तो इसी को हम लोग कहते हैं साउंड। जैसे इसको ऐसे समझो कि अगर ए मैंने लिखा तो ये ए लेटर हुआ, लेकिन अगर इस लेटर को मैं इस डंडे के बीच में डालूंगा तो ये साउंड कहलाता है। और ये साउंड बहुत तरह का होता है। तो कितने तरह का होगा, तो हमारा कॉन्सोनेंट साउंड होगा और वॉवेल साउंड होगा। तो 24 I think होता है, आप कमेंट सेक्शन में बताना कि 24 कॉन्सोनेंट साउंड होता है या ज़्यादा होता है, और 20 वॉवेल साउंड होता है। तो आज हम वॉवेल साउंड और कॉन्सोनेंट साउंड को जब पढ़ने के लिए चलेंगे तो हमें मालूम चलेगा दो चीज़ पढ़ना है हमें। वॉवेल साउंड में दो तरह का, आज हमने वॉवेल साउंड को इसमें रखा, कॉन्सोनेंट साउंड की बात अभी हमने नहीं किया। वॉवेल साउंड में हमें दो फॉन्ट पढ़ना है, एक हमारा कि सिंगल वॉवेल रहता है तो क्या होता है, और जब दो वॉवेल को मिला देते हैं तो क्या होता है। तो जब सिंगल वॉवेल है वो तो हम पढ़ ही लेंगे, और जब दो वॉवेल को मिलाते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं diphthong कहते हैं। ओके, diphthong कहते हैं। और इस पे सवाल आया हुआ है कि गाइस कि diphthong क्या है, हम आपको दिखाएंगे कि पूछा हुआ है कि इसमें से diphthong कौन सा है। ओके गाइस, <coughs> सॉरी गाइस, मेरी खांसी अभी तक बहुत अच्छे से सही नहीं हुई है, बट हो जाएगी।
ओके, अब बात करते हैं कि इसमें क्या होता है। और एक दूसरा होता है एलोफोन। मतलब एलोफोन किसको कहते हैं? अगर किसी भी लेटर के साथ, जैसे पी है और उसके साथ एच दे देंगे, ये हमारा लेटर नहीं है, ये अब साउंड हो गया, तो इसको हम लोग एलोथॉन कहते हैं, एलोफोन कहते हैं। मतलब कि किसी के भी साथ भी अगर एच रहता है तो उसको एलोफोन कहते हैं। आगे बढ़ते हैं हम, ये रहा हमारा जो मेन आज का सेक्शन है वो कि हमारा जो पांच वॉवेल है ए ई आई ओ यू, उसको मिला के हम लोग साउंड बनाएंगे। तो साउंड बनाएंगे तो उसको हम लोग कहते हैं मोनोपेथोंग्स कहते हैं। अभी अभी हमने दो बताया, एक बताया डायपेथोंग्स, मतलब जब दो को मिलाएंगे तो डायपे, डायपेथोंग्स बनेगा, और जब एक को मिलाएंगे तो सॉरी डिप पेथोंग कहते हैं, डाई डाई नहीं डिप पेथोंग। और मोनोपेथोंग मतलब सिर्फ और सिर्फ एक वॉवेल का यूज़ कर रहे हैं। तो एक वॉवेल्स का यूज़ करके हम कितना साउंड बना रहे हैं वो हम देखते हैं, एक वॉवेल का यूज़ करके कितना साउंड बनाते हैं। तो पहला जो मोनोपेथोंग होता है वो इस तरीके का लेटर होता है, आप इसको याद रखना। ओके, इसको हम लोग कहते हैं ई, जोर से आपको होगा ई, जैसे इसका होगा मी, दीज, नीड, मतलब ई, ई का फॉन्ट आ रहा है इससे। ये जो होता है वो छोटा वाला ई होता है, ई। ओके, और ये जो होता है, ओके, इसमें ऊ होता है, यू की तरह है लेकिन ये इसका ऊ होता है, जैसे लुक, उक, उक आ रहा है, पुट, ऊ आ रहा है, ऊ का साउंड हुआ। और ये ऊ के बाद जब दो बिंदा दे दिया तो इसमें हम लोग डबल ऊ कहते हैं, ऊ। अगर ये था तो ये हमारा सिर्फ सिंगल ऊ था, पुट, लुक, सुक, लेकिन इसमें हमारा ऊ होता है, इसका मतलब टू। ओके, इसका मतलब अगर टू लिखने का होगा तो टू हमने ऐसे लिखा, टू अगर लिखने का होता है तो टू ऐसे लिखा, लेकिन इसको अगर हम साउंड के नज़र में लिखना है तो हमें एग्जाम में ऐसे दिया जाएगा टू, और ऊ का साउंड क्या है, ये साउंड है, ठीक ना। तो ये हमारा हो गया टू। तो इस तरीके से तीन आपको समझ में आया। आगे चलते हैं, इसको हम लोग कहते हैं ए, इसको क्या कहते हैं हम लोग, ए, इसका मतलब गेट, एट। ओके, ये जो होता है ये हमारा होता है, क्या होता है, अश। ओके, अबाउट, आउट, ये हमारा होता है आउट, आउ का साउंड देता है, अबाउट, है ना, अबाउट, आउ का साउंड दिया। ये जो हमारा होता है थ्री पे ऐसे डॉट रहता है, उसको हम लोग कहते हैं औ, हाँ औ, औ मतलब दो औ को मिला के ऐसा साउंड निकालता है, जैसे हर, हर मतलब औ दो बार औ, हर, इस तरीके से का साउंड होता है। और अगर हमारा कुछ ऐसे रहता है तो इसको हम लोग ओ कहते हैं, ओ, इसका मतलब और, और हमारा रहेगा, और में ओ है तो उसका हमारा इस तरीके का साउंड होता है। बच्चों आपको समझ में आ रहा होगा, प्लीज़ इस वीडियो को दो तीन बार देखना और इसको कॉपी पे नोट्स कर लेना, नोट बना लेना। उसके बाद आप जाके गूगल पे देखना कि हाँ ऐसे साउंड से कितने सारे वर्ड्स निकल सकते हैं।
आगे जो हमारा होता है वो हमारा होता है इस तरीके का, ठीक ना, इस तरीके का सिंबल आपको दिखेगा तो आप समझ लेना इसमें आ का उच्च हो रहा है, आ का निकल रहा है साउंड। Have, एब, हैव, इसमें ए है, ए, हैव. अगर ये इस तरीके का रहे तो ये हमारा होता है बट, अट, अ, इसमें भी हमारा अ होता है, अप, अप, अ का उच्चारण होता है। और अगर ये रहता है, ठीक ना गाइज, ये रहता है तो इसमें हमारा अ, स्टार्ट, आर्ट, आ का होता है। और अगर इस तरीके का रहे तो आप समझ लेना कि हमारा ओ का, from, from, Om, okay, not, art, मतलब ओ का हमारा उच्चारण हो रहा है। इस तरीके से आप हमारा हमारा कहलाता है आपको वॉवेल का अभी, लेकिन अभी ये हमारा diphthong नहीं है। diphthong क्या है, जब दो को मिला देते हैं तो आठ हमारे diphthong होते हैं। इस आठ diphthong को आप ज़रूर पढ़ लेना क्योंकि इसको हम समझाएंगे तो आपका अभी क्वेश्चन बनेगा। diphthong क्या होता है, जब दो वॉवेल को, जो दो जो हमारा मोनो मोनोथोंग था उसको हमने मिलाया और उससे हम लोग diphthong बनाए। जैसे इस टाइप का सिंबल होता है, इसको हम लोग कहते हैं, इसमें क्या है, इसमें आप ध्यान से देखना, इसमें एक ये है और एक ये है, इसको हम लोग कहते हैं ईया, ईया, उआ, एया, इसको कहते हैं ए, इसको कहते हैं ओई, और इसको कहते हैं आई, इसको कहते हैं औ, इसको कहते हैं आऊ। अब कैसे, अगर आपको टाइम, आइम, टाइम है तो इसमें क्या है, टाइम, आइम, तो ये हमारा diphthong है। उसके बाद हमारा ओए, पॉइंट, ओइंट, ओइंट है, पी को हटा दो तो ओइंट है, ओइंट है, पॉइंट, ओइंट। ऑयल में ऑयल है, ओके, औ है तो नौ, नो, नो, औ, आउ है, how, down, आउ। आपको क्वेश्चन पूछा हुआ था, आपको जो क्वेश्चन पूछा हुआ तो ये हम बताते हैं, लेकिन आप इसको देख लो, ठीक ना। ये हमारा diphthong हुआ, इस पे क्वेश्चन कैसा आया हुआ है वो दिखाता हूँ मैं और आपको इससे क्लियर हो जाएगा। ये देखो क्वेश्चन है कि which contains vowel which है which is diphthong. Diphthong में हमने बताया था अभी अभी कि बीइंग है, बेट है, सी है, बाय है। चलो diphthong में देखो तो diphthong में आप एक बार पलट के diphthong में देखना तो आपको मालूम चलेगा आई, diphthong में आई का था, सॉरी गाइस, ओके, हाँ हमने बाय, बाय में देखो यहाँ पे क्या है, बाय, आई, आई, और आप diphthong में जाके देखना तो हमने जब टाइम का diphthong बताया, टाइम, आइम, आइम, आई था तो हमारा बाय में diphthong है, ओके। इस तरीके सी, ई हमारा कोई diphthong नहीं था, बिंग, इंग, ई कोई diphthong था ही नहीं मेरा, बेट, एट तो ए तो कोई diphthong था ही नहीं, आई मेरा diphthong था, आई मेरा diphthong था।
ओके गाइस, तो इस तरीके से हमारा इस टाइप का क्वेश्चन हमारा क्लियर होगा, ठीक ना। और हम आपको दिखाते हैं जहाँ पे diphthong का क्वेश्चन मिलेगा आपको। ये देखो यहाँ पे diphthong का क्वेश्चन मिला कि इसमें से कौन सा diphthong है, तो देख लो, आप देख लेना सी ई हमारा diphthong है, आई diphthong है और ए diphthong है, बॉय बैट ए हमारा diphthong है, आउ तो ओई कौन सा हमारा diphthong है वो आप एक बार देख लेना, diphthong को आप याद कर लेना। ओके, कि diphthong क्या है, ईया ऊ ए ए ओई आई ओ आओ, ये सब diphthong है, है ना। तो आप एक बार देख लेना इसको, diphthong को। इसके बाद जो हमारा चलेंगे वो हमने आपको बताया था कि जो हमारा साउंड जनरेट होता है वो कहाँ कहाँ से, उसको हम क्या क्या कहते हैं। तो जो पहला हम बात करते हैं प्लेस ऑफ articulation, हमारा क्या होता है, बाइलेबियल। बाइलेबियल का मतलब होता है जब दोनों लिप्स एक साथ आपको कोई साउंड दे उसको बाइलेबियल कहते हैं। जैसे प ब म, दोनों लिप्स एक साथ देखना, इसको आप उच्चारण करना, आप जाके गूगल करना कि बाइलेबियल साउंड्स कितने सारे हैं, आपको दिख जाएगा बाइलेबियल, उसको आप लिख लेना। बाइलेबियल साउंड होता है जिसमें जब दोनों लिप्स टुगेदर होते हैं तो उसको बाइलेबियल कहते हैं। ओके, उसके बाद हमारा होता है क्या, हमारा है लेब, लेबियोडेंटल। लेबियोडेंटल का मतलब देखो डेंटिस्ट से रिलेटेड है, इसका मतलब दांत आएगा। लेबियोडेंटल में दांत आएगा, डेंटिस्ट है तो दांत आएगा। लेबियोडेंटल अपर दांत एंड लोअर लिप्स जब मिलता है, फ व, हवा इससे निकलेगा, फ व, तो इसको हम लोग कहते हैं लेबियोडेंटल साउंड कहते हैं। ओके, अब हमारा होता है interdental sound. Interdental sound, interdental sound में क्या होता है, दोनों टंग्स और टंग्स के बीच में टिथ आके अपना प्रोनाउंस करता है, शी जी। ये हमारा फाई का सीन जब भी रहेगा, फाई का इस टाइप से थीटा टाइप से रहेगा, इसको हम लोग शी कहते हैं, और हमारा इस टाइप से दे तो उसको हम लोग जी कहते हैं, याद रखना। ओके, ये हो गया। अगला हमारा होता है एल्वोलर। ओके, एल्वियोलर, इसमें क्या होता है, जो हमारा अपर फ्रंट और नीचे दोनों के बीच में वो होगा, स्ट्रेस पड़ेगा, ट ड श। ओके गाइस, अब हमारा अगला होता है पैलेटल। पैलेटल में क्या होता है, ऊपर वाला जो हार्ड सरफेस है उस पर हम लोग टच करते हैं, श। इस तरह का साउंड जहाँ पे दिखे इस तरह का, इसको हम लोग श कहते हैं। ओके, श। और ये हमारा है ज। तो चलो इस पे क्वेश्चन आया था कि ऐसे था कि जी कैपिटल जी कब इस थ्री की तरह साउंड करता है। ओके, तो ये हमारा ज है, ज थ्री है, थ्री है हमारा क्या, ये हमारा जो थ्री है ये हमारा ज है। ओके, ये क्वेश्चन पी वाई क्यू है, आप देख लेना एक बार पी वाई क्यू, और मेरे को कमेंट करना कि आपको मिला या नहीं। और अगर ऐसे रहे तो ये समझ लेना ये है। ओके, और ये सब साउंड जो होता है पैलेटल साउंड है।
ओके गाइज, नेक्स्ट हमारा बात करते हैं, तो नेक्स्ट हमारा होता है वेलर। वेलर हमारा क्या होता है, अंदर से ग, ग, क, अंदर से निकल रहा है। ओके, अंदर के सॉफ्ट, सॉफ्ट वर्जन से अंदर से निकल रहा है। लेकिन ग्लोटल क्या होता है, अंदर से ये भी निकल रहा है लेकिन हार्ड वर्जन, हाँ थोड़ा सा हार्ड वर्जन से निकल रहा है अंदर। तो इस तरीके से गाइज हमने आपको articulation बताया। ओके, articulation के बाद हम आपको आगे लाएंगे जिसमें फ्रिकेटिव के बारे में बताएंगे हम आप लोगों को। उसके बाद हम लोग diphthong के बारे में आपको बता ही दिए हैं। ओके, सिलेबल के बारे में बहुत कुछ बता ही दिए हैं। उसके बाद हम लोग आ, आ, ये जो एक्सप्लोडेड कॉन्सेप्ट है, सफिक्स परफिक्स का कॉन्सेप्ट है, ये हम जल्दी जल्दी आपको देंगे। जैसे क्वेश्चन में ऐसे था कि जी को, कैपिटल जी को कब स्मॉल जी की तरह प्रोनाउंस करेंगे, तो आप हाई गाइज आप हो, I hope कि आप ये सब काम करोगे। और इसके साथ आपको मैं कुछ ट्रिक दूंगा जिसमें english को कैसे याद किया जाता है वो याद करने का, ठीक ना। तो उसका भी वीडियो एक मैं छोटा सा दे दूंगा जिसमें आपको ट्रिक याद हो जाएगा। इसके लिए इस वीडियो को आप दो तीन बार देखना प्लीज़ गाइज, और उसको नोट्स करना और आप गूगल का यूज़ करना क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। तो आप I hope कि आपको ये वीडियो पे कुछ ना कुछ आपको क्लियर हुआ होगा। Thank you guys, thank you to joining me, thank thank you. और आप प्लीज़ मेहनत करो, आपके साथ जितना हो सकता है मैं दूंगा, <coughs> जितना हो सकता है मैं दूंगा आपके साथ। चलो गाइज, सो हम नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you and पूरे वीडियो को देखना, मज़ा आएगा। और अगर कुछ भी सजेशन हो तो प्लीज़ कमेंट करना। और आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद कि आप मेरे साथ जुड़े हुए हैं, हम भी आपके साथ जुड़े हुए हैं। Thank you guys.